हेलो चिल्डरन वेल्कम बैक टू माइ चैनल और आज हम ग्रैमर की नहीं टॉपिक करने वाले हैं अगर आप लोग ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए और लाइक कीजिए आज का नया टॉपिक है नेमिंग वर्ड्स नेमिंग वर्ड्स को हम नाउन भी कहते हैं आज हम इसकी नाउन की डिफिनेशन देखते हैं नाउन की डिफिनेशन क्या है इसे क्या कहते है नाउन कहते हैं नाउन कहते हैं नेमिंग वर्ड्स के हम इस चैप्टर में छोटे बच् तो words की practice जादा देंगे जैसे person, अभी person में कौन-कौन होते हैं, person में relative हमारे person में होते हैं, जैसे कि mother, father, brother, sister, और भी relatives होते हैं, जैसे grandmother, grandfather, जितने भी relatives होते हैं, वो person में count हो जाते हैं, जीकिया है, next होते हैं friends, कौन कर लागए है दॉक्टर हैं इंजिन्यर एंटर है इंजिनियर यह यह सारे वर्ड स्थिल्श करते है को तर लेइनवर्थ हैं जैसे एक student हम दोनों के लिए लगाते हैं, तो यह word naming word होता है, cousin donor के लिए लगता है, teacher, teacher दोनों के लिए लगता है, तो ऐसे words की practice देंगे हम बच्चों को यह naming words होता है, place, place में क्या क्या आता है, place में सारी चीज़े आती है, जैसे cities है, country है, building है, cities में सारी cities के नाम आपको पढ़ने आने चीए, जैसे मुंबई, पूने, इनकी spelling को रीट करने बराबर से आने चीए, country, country में बहुत सारे country के नाम है, उसकी practice आप जब चेंटर सुीटे हो, प्रैक्ट तो उसमें sentence में आप phonics करके, आप spellings पर ध्यान करके, आप रीट कर सकते हो, जैसे इंडिया, चाइना, ठीक है, building, buildings में, कौन सी-कौन सी buildings में हम बात कर रहे हैं, school है, hospital है, ऐसे सब buildings जो है, यह words, naming words है, यह noun है, ठीक है, cinema, park, garden, beach, यह सारे naming words है, next हम जाते हैं, animals, animals में, animals, and birds, दोनों के नाम में लाके, यह हो जाते हैं, naming words, उसमें सारे animals आजाते हैं, wild animals, pets, domestic animals, और सारे birds के नाम, यह हो जाते हैं naming words में, ठीक है, next है हमारा thing, thing किसको बने है, इतनी भी objects होती है, जैसे हमारे हाथ में, pen होती है, chalk है, book है, fan है, trees है, flowers है, यह सारे words, जो है, यह naming words में दिखने वाले हैं कि noun की types होते हैं, दो types होते हैं, एक proper noun और common noun, proper noun यानि special names जो होते हैं, जैसे boy है, boy का special name है Sam, Rohan, तो यह special name दिया गया है, वो proper noun होता है, तो अब हम next practice करने वाले हैं कि underline the noun in the given sentence, रोहन has a big car तो यहाँ पर हम noun को underline करते पहले और फिर हम मालूम करते कि यह proper noun है कि common noun रोहन एक special ले में और car common noun है तो यह proper noun के लिए मैं भी लिखते हूँ and common noun के लिए झी लिखते हूँ ठीक है Tina wants to visit Australia Tina proper noun है wants to visit Australia यह भी proper noun है और एक भर हमें नियाद रखना है कि special length जो proper noun होता है वो हमेशा capital letter से ही start होता है third sentence में peacock is the national bird of India यहाँ पर peacock bird है यहाँ पर यह proper noun यह हो रहा है bird में यह common noun है India हो बस है capital letter में है और यह proper noun है अब यहाँ पर देखें मैंने एक और एक और एक practice set बनाया है जिसमें कुछ words दिये है और हमें इस fill in the blanks pattern में यह words को समझ के डाला है यह words जो है naming words है sentence को read करना है समझ रहा है और words कौन से बनावर्ट fit होगे वो ही words इसमें डाला है words है horse, kite, deli, cricket, baby first sentence है the dash is crying चीक है हम बच्चों से पूचेंगे कि इसमें से कौन सा words fit होगा इसमें से और वो naming word हम इसमें डालेंगे so the baby is crying baby word आएगा next second sentence है ram is going to ram is going to कहां पर वो जा रहा है so कौन सा word आएगा यहां पर deli तो हम यहां पर deli आ रहें next third sentence है the dash is flying in the sky so kite word suit होता है तो हम यह naming word आ लेंगे fourth I like to play cricket so हम cricket आते है next last sentence है dash runs fast so horse runs fast so इस तरह से हम इस chapter यह practice करेंगे क्योंके noun chapter third standard में fourth standard में fifth standard हार standard में यह chapter आता है लेकिन यह detail में हैगा first and second में सिर्फ common noun और proper noun की ही practice करेंगे तो so आज के लिए काफी है और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्रीज लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मिलते हैं next video कर दो